कि अज़ाओ अलेकुम आज हम फिर फाइनिंचिल फंक्शन के एकों में फंक्शन को सीख रहे हैं जिसका नाम है FV यानिके मतलब अगर आपने कर्दा लिया है मैंक से किसी भी इदारे से दो लाग रोटे का और उसको 30% के रेट पर लिया गया है और 60 मांग्स यानिके 60 इंस्कॉल्मेंट में अदा किया जाएगा तो टोटल अदाएगी कितनी होगी टोटल प्यामेंट कितनी ही जाएगी उसके लिए आप को पहले मालूम करने पढ़ेगी इसकी मनत्या टेमेंन टेंा आप इसकी मालूम करेंगे future value मालूम करने का तरीका क्या है आप जाएगे formula में financial functions में और यहां से CLICK करेंगे आप एक function launch करेंगे जिसका नाम है प्लिक करेंगे इसके बाद आप दी करना है क्योंकि आप प्लिक करना है तो यह की मंत्री इस्टॉल्मेंट वालू हो गई आप future value मालूम करने के लिए आप click करेंगे financial functions पर और यहां से function launch करेंगे जिसका नाम है as V यहां पर आपने rate को select करना है rate पर reference करना है एंपर को reference करना है टेमेंट को reference करना है और principal value में principal value को reference करना है यहां पर ख्याल करना है कि आपने एंपर को डिवाइट करना है 12 से, जैसी एंपर को डिवाइट करेंगे, डूरेशन को आप 12 पर डिवाइट करेंगे और ओके करेंगे, तो यहां पर आपको वो अमाउंट पता चलेगा, जो कि आप पूटल रिटम करेंगे, मतलब आप इसको रिटम करेंगे 2,00,000 के उपर 6,84,000 तकरीबन 5 years के अंदर इस आपका जो amount है वो 30% है तो ये तरीका है future value मालूम करने का ठीक है